हेलो फ्रेंड्स, halla bol family में आपका स्वागत है। और आज मैं नाश्ते में बना रही हूँ moong ki daal का parantha। इसके लिए मैंने तीन चार घंटे के लिए moong ki daal भिगो दी है। moong ki daal थोड़ी देर भिगोने से ही बात बन जाती है। अब इसमें थोड़ा सा पानी, बिल्कुल उसको ऊपर भी नहीं है, केवल मिक्स के लिए पानी डालकर हमने गैस पर थोड़ा सा नमक डाल करके बॉईल होने के लिए रख दिया है। इसे ढक कर के बॉईल होने के लिए रख दिया ताकि ये गल जाए। moong ki daal जल्दी गलती है और ये फूलती भी है, तो हमें इसे भगोनी में ही पकाना है। बहुत ज़्यादा देर या कुकर में नहीं पकाना है, क्योंकि कुकर में पकाने से ये एकदम से घुट जाएगी और भगोनी में पकाने से इस प्रकार से ये खड़ी खड़ी सी रहेगी। और इसको गरम गरम ही हमें स्पून से अच्छे से प्रेस कर देना है, घोट देना है। और अभी सर्दी है, अगर हमने इसको गरम गरम ही नहीं स्पून से घोटा तो फिर ये टाइट हो जाएगी। और हमें इस प्रकार से अच्छे से इसको घोटने के बाद इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। और इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, अगर थोड़ा बहुत पानी है तो हमें इसको गैस पर दोबारा सुखा लेना चाहिए। ठंडा होने के बाद अब मैंने इसमें ऐड किया है ये मक्खन निकालने के बाद जो सफ़ेद बच जाता है वो बहुत अच्छा और टेस्टी था, तो मैंने इसमें मिला दिया है। हम इसमें इसकी जगह पनीर को ऐड कर सकते हैं। और फिर मैंने मिलाई है चार पांच हरी मिर्च काट कर और दो बड़ी प्याज बारीक काट कर इसमें मिला दी है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने इसमें ऐड किया है आधा टीस्पून पिसा हुआ कच्चा जीरा, और ये पेट के लिए अच्छा होता है। उसके बाद नमक स्वाद के अनुसार, और थोड़ा नमक हमने दाल में डाल दिया था तो उसका भी ध्यान रखना है। और फिर लाल मिर्च और चुटकी भर हींग, और हम हरा धनिया भी डाल सकते हैं काट कर, पर वो मेरे पास नहीं है तो मैंने नहीं डाला। और फिर हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर दें और ये हो गई हमारी भरावन तैयार। और इधर मैंने आटा लगा लिया है गेहूँ का नमक डाल करके, और इसको गर्म पानी से गूँथा है। सर्दियों में आटे को थोड़ा गुनगुने पानी से गूँथें, ख़ास तौर से जब भरवा पराठे या भरवा कुछ बनाना हो तो, अदरवाइज़ थोड़ा parantha फटता है। और अब ये देखिए छोटी छोटी लोई में भरावन भर के और मैंने तवे पर डाल करके पराठे तैयार कर लिए हैं। और मैं देसी घी में पराठे बना रही हूँ। इस समय देसी घी बुरी तरह जमा हुआ है, तो मैं इस तरह से उसे तवे के पास रख लेती हूँ ताकि वो बनाते बनाते मेल्ट हो जाता है और फिर आसानी से हम इसको पराठे पर अप्लाई कर सकते हैं। और इस प्रकार से मैंने अपने सारे पराठे रेडी कर लिए हैं और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार हुए हैं। टेस्टी टेस्टी सर्दियों का moong ki daal का parantha, लाजवाब टेस्ट। Thanks for watching.